जैसा कि दोस्तों आपने पिछले एपिसोड में देखा था, ये लड़की ब्रिज को क्रॉस कर लेती है और साथ ही साथ लूचन को धमकी देकर ये भी जा रही थी कि अब अगर अगली बार हम लोग मिलेंगे तो देख लेना, तुम ज़िंदा नहीं बचने वाले हो और ये कहकर वहाँ से चली जाती है। लेकिन लूचन इधर सोच रहा होता है कि ये ब्रिज ये ब्रिज तो बहुत खतरनाक है। अगर आप इस ब्रिज के ऊपर चलते हैं तो आपको बहुत ही तरह तरीके के इल्यूजन्स दिखेंगे। अगर आप उन इल्यूजन्स को पार कर लेते हैं तो आप ब्रिज को ही पार कर लेंगे, लेकिन अगर आप इल्यूजन्स के झपेटे में आ गए तब आप ब्रिज के नीचे गिर जाइएगा और वहाँ पर वो जो पानी है वो आपकी खाल उधेड़ देगा। लूचन सभी लोगों से कहने लगता है कि ये ब्रिज बाकी सभी ब्रिजेस से अलग है, इसमें हमें खुद की will power पर डिपेंड होना पड़ेगा और मैं यहाँ पर किसी को भी फोर्स नहीं करने वाला हूँ कि वो इस ब्रिज को पार करे। जिसका मन है वो पार कर सकता है और जिसका मन नहीं है पार करने का वो यहीं पर रुक कर हमारा इंतजार करेगा। इस बात को सुनकर ये दोनों बहुत खुश हो जाते हैं और कह रहे होते हैं कि हाँ हाँ हम यहीं पर रुकेंगे। वो लोग कह रहे होते हैं बिग ब्रदर हम ब्रिज को पार नहीं करना चाहते हैं, हम दोनों यहीं पर रुकेंगे और आपका इंतजार करेंगे जब तक आप वापस नहीं आ जाते हैं। लेकिन लूचन उन लोगों से कह रहा होता है कि नहीं, ये टर्म्स एंड कंडीशंस बाकी लोगों के लिए, तुम लोग पे ये लागू नहीं होता, तुम लोग तो पार जरूरी करोगे।
आ कभी खुशी कभी गम।
वो मन ही मन में मुस्कुरा रहा होता है और सोच रहा था, हाँ, ये दोनों तुम मेरे टीम के सबसे बड़े चोर हैं, मैं इन्हें लिए बिना कैसे यहाँ से निकल सकता हूँ। लेकिन फिर थोड़ी देर बाद हमें सभी लोग का फैसला सुनाया जाता है। कोई भी लूचन का यहाँ पर इंतजार नहीं करना चाहता था, सभी लोग उसके साथ जाना चाहते थे, इसलिए सभी लोग फैसला करते हैं कि हम सभी जाएंगे। लूचन कहता है ठीक है, तो अब जब सभी ने फैसला कर लिया है तो सबसे पहले ब्रिज को कौन क्रॉस करेगा। उसका शिष्य सबसे आगे आता है और कह रहा होता है मास्टर सबसे पहले मैं जाऊंगा। फिर वो ब्रिज के ऊपर जाने लगता है। बीच रास्ते में ही उसे इल्यूजन्स आना शुरू होते हैं, लेकिन वो बढ़ रहा होता है। अचानक से हमें दिखाया जाता है कि वो किसी और ही जगह पर टेलीपोर्ट हो चुका होता है और उस जगह पर उसे उसके डैड दिख रहे होते हैं जो बहुत बुरी तरीके से घायल होते हैं और कह रहे होते हैं अब मैं क्या करूं, इतने सालों की मेहनत आज हमारी she family इन चोरों से हारने वाली है। अपने फादर को ऐसी हालत में देखकर वो जोर से चिल्ला देता है, लेकिन हिलता नहीं है। इधर इसके फादर कह रहे होते हैं कि मेरे एंसेस्टर्स, प्लीज मेरे she family के एंसेस्टर्स मुझे माफ़ कर दीजिएगा, मैं आपके फाउंडेशन को बरकरार नहीं रख सकता हूँ और आपकी she family को भी नहीं, मैं आपसे माफ़ी मांगता हूँ। और फिर वो अपनी गर्दन पर तलवार रखते हैं। इधर वो अपने फादर को रोकने के लिए आ रहा होता है, लेकिन वो तलवार चला चुके होते हैं। लेकिन फिर भी अभी उसके फादर को कुछ नहीं हुआ होता क्योंकि ये एक इल्यूजन था। इधर हमें दिखाया जाता है कि हकीकत में भी इसका संतुलन बिगड़ने लगता है और ये गिरने ही वाला था लेकिन बच गया। फिर से ये आ चुका होता है अपने इल्यूजन्स वाली दुनिया में, जहां पर इसके फादर इससे कह रहे होते हैं कि तुम्हें हम सभी के बदले को लेना पड़ेगा। अब उसके फैमिली के सारे मेंबर्स यहाँ पे आ चुके होते हैं। उसके फादर कह रहे होते हैं मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ भगवान का कि उन्होंने तुम्हें हमारे फैमिली का बेटा बना के नहीं भेजा है, तुम्हें भी मरना पड़ेगा, तुम्हें भी हमारे एंसेस्टर से माफ़ी मांगनी पड़ेगी। इधर ये कह रहा होता है नहीं मैं गलत था, मुझे माफ़ कर दीजिए। इधर हमें दिखाया जाता है कि इसका संतुलन बिगड़ रहा होता है, ये लगभग गिरने ही वाला होता है, लेकिन तब तक ये होश में आ चुका होता है और सोच रहा था नहीं ये सब झूठ है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं। मैंने तो अपने फैमिली का बदला ले लिया था। ये वापस से खड़ा होता है और कह रहा होता है, मैं शीख फैंग बहुत सालों से विक जोन में खुदाई कर रहा था, कम करीबन तीन साल हो चुके हैं और मैंने अपने फैमिली का बदला ले लिया है। एक इल्यूजन मुझे नहीं हरा सकता है। फिर से वो वापस से खड़ा होता है और इस बार सेफली वो ब्रिज को पार कर चुका होता है। इसे देखने के बाद तो लूचैन की सांस में सांस आई होती है, क्योंकि वो उसका पहला शिष्य था और अगर उसे कुछ हो जाता तो ये अपने आप को कभी माफ नहीं करता। अब अगली बारी में ये दोनों बोल रहे होते हैं कि ये दोनों जाने वाले हैं, ये ओल्ड मैन। लेकिन ये कह रहा होता है कि मुझे नहीं लगता है कि अच्छा आइडिया है, क्योंकि आप लोग अभी अभी हमारे सेक्ट में आए हैं और आपका कल्टीवेशन लेवल भी इतना ज़्यादा अच्छा नहीं है, मुझे नहीं लगता कि आपको ब्रिज को क्रॉस करना चाहिए। लेकिन वो कहते हैं मास्टर आप अभी तक एक सीक्रेट चीज़ के बारे में नहीं जानते हैं। हर साल एनिमल फेस्टिवल होता था इनके विलेज में और उस विलेज में एक माउंटेन था, मतलब दो माउंटेन थे, दोनों माउंटेन के बीच में ऐसा ही सिंगल प्लैंक का एक ब्रिज बना हुआ था और जब भी कोई उस ब्रिज पे चलता था तो उसका सर चकराने लगता था। और ये लोग तो बचपन से ही उस ब्रिज पे चलते आ रहे हैं, तो ये चीज़ कोई इनके लिए बड़ी नहीं है। दूसरे ग्रैंडपा बताने लगते हैं कि हाँ मास्टर, हम लोग तो उस ब्रिज पर बचपन से ही चल रहे हैं और साथ ही साथ हम लोग उसमें अपना नेशनल सॉन्ग भी गाते रहते हैं, जिससे ब्रिज को पार करना और भी ज़्यादा आसान हो जाता है। हमने बहुत बार ऐसा ही किया है। लूचन उनसे कहता है अगर आपके पास ये बात थी तो आपको मुझे ये बात पहले ना बतानी चाहिए थी। ठीक है, अगर यही सब है तो आप दोनों इस ब्रिज को क्रॉस कर सकते हैं। उसके बाद ये लोग शुरू करते हैं, गाना गाते गाते ब्रिज पे जा रहे होते हैं और बड़े आराम से आधा ब्रिज पार भी कर लिया होता है। ये देखकर तो सभी लोग हैरान होते हैं कि सचमुच ये ट्रिक तो काम कर रही है, गाना गाते जाओ और फिर वो जो इल्यूजन है वो आपके ऊपर हावी नहीं होगा। और बड़े आराम और आसानी के साथ ये दोनों ब्रिज को पार कर लेते हैं। लूचन सोच रहा होता है इनकी जियांग फैमिली का जो नेशनल सॉन्ग है ये तो सचमुच काम कर रहा है, वो इल्यूजन इनके ऊपर जरा भी इफेक्ट नहीं कर पाया। लेकिन अगर इस पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो जो जियांग फैमिली है वो किसी न किसी तरीके से इस सीक्रेट रियलम से रिलेटेड है। हो सकता है वो लोग सीक्रेट रियलम में ही इन लोगों का जन्म हुआ हो। अब बाकी सभी जितने बचे हुए होते हैं वो सभी ऐसा ही करते हैं, वो सभी गाना गाते गाते ब्रिज को क्रॉस करते हैं और सभी लोग बहुत आसान तरीके से उस ब्रिज को क्रॉस कर लेते हैं। लूचन कहता है ठीक है, अब जब सभी लोगों ने ब्रिज को क्रॉस कर लिया है तो चलो अब आगे बढ़ते हैं। आसमान से आवाज आने लगती है कि बहुत बढ़िया, कॉन्ग्रेचुलेशंस तुम सभी लोगों को, अब तुम लोग सेकंड असेसमेंट में पहुंच चुके हो। लूचन हैरान होता कह रहा होता है अरे ये आवाज कहाँ से आ रही है, कोई भी नहीं दिख रहा है। वो आवाज कहती तुम चिंता मत करो, ये सीक्रेट रियलम की स्पिरिट है, इससे तुम्हें कोई भी खतरा नहीं है। अब तुम लोग सेकंड हाफ असेसमेंट में पहुंच चुके हो तो अब आगे आने वाली चुनौतियों को तुम्हें अकेला ही फेस करना पड़ेगा। मैं तुम सभी लोग को बेस्ट ऑफ लक कहना चाहता हूँ। फिर से हमें उसी ग्रीन लाइट को दिखाया जाता है जो कि सभी लोगों को कवर कर चुकी होती है और फिर वहां पर होता है एक बहुत ही बड़ा धमाका। इस धमाके के अगले सीन में हमें दिखाया जाता है लूचन को, जो कि अकेला होता है। अब इसे पता रहता है कि फोर्थ लेवल सभी लोगों को अकेले ही पार करना पड़ेगा। लूचन आगे बढ़ना शुरू करता है। जैसे जैसे वो आगे बढ़ रहा होता है उसे यहाँ पर अजीब अजीब सी फीलिंग आ रही होती है, क्योंकि यहाँ चारों तरफ का ऑरा पहले बाकी सभी जगह के ऑरा से कुछ ज्यादा ही अलग होता है। वो सोच रहा होता है लगता है जो इन्फॉर्मेशन मुझे मिली है क्या वो बिल्कुल सच है कि यहाँ पर पहले इमॉर्टल्स रहा करते थे, लेकिन वो कहाँ रहा करते थे? थर्ड लेवल कॉन्टिनेंट में, उससे ज़्यादा ऊपर सेकंड लेवल कॉन्टिनेंट में या फिर फर्स्ट लेवल कॉन्टिनेंट में, क्योंकि यहाँ चारों तरफ पेड़ पौधे में भी बहुत ज़्यादा पावर है। इस दुनिया में अभी भी ऐसे ढेर सारी मिस्ट्रीज हैं जिसे मुझे पता नहीं है, जैसे कि वो बीस्ट टाइड और साथ ही साथ ये सब दरवाजे जो सीक्रेट रियलम में खुलते हैं और भी रियलम्स में खुलते हैं, वो मास्क वाला बंदा, आखिर वो मास्क वाला बंदा है कौन? लेकिन आज नहीं तो कल मैं इन सारी चीज़ों के बारे में पता लगा लूंगा कि आखिर इन सभी चीज़ों के पीछे है कौन और मुझे कौन मारना चाहता है और क्या था, आखिर इस बॉडी का असली मास्टर मरा कैसे। लेकिन फिलहाल अभी तो ये सब बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। अभी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ तो ये है कि मुझे आगे बढ़ते रहना होगा। सबसे पहले फोर्थ ब्रिज को ढूंढना पड़ेगा। जैसे ही मैं फोर्थ लेवल को पार कर लूंगा, हो सकता है बाकी सभी लोगों से मिल सकूँ। लेकिन इधर हमें दिखाया जाता है कि एक बहुत ही तेज तीर उसकी तरफ आगे बढ़ रहा होता है, लेकिन लूचन भी बहुत तेज होता है। वो तीर सीधे जाके पेड़ से टकरा जाती है, लेकिन उस तीर में कुछ स्पेशल होता है, वो एक्सप्लोड कर जाती है। लेकिन लूचन फिर भी उस धमाके से भी बच चुका होता है और कह रहा होता है कि कौन है यहाँ पर, किसकी इतनी हिम्मत हो गई। तभी हमें दिखाया जाता है कि कुछ नकाबपोश बंदे उसके चारों तरफ आ जाते हैं, उसे घेर लेते हैं और इनकी महारानी होती है ये लड़की। वो कहती है ओ देखो हम लोग फिर से इतनी जल्दी मिल गए। लूचन उससे कह रहा होता है तुम इतनी मुश्किल से तो मेरे चंगुल से भागी थी, मुझे लगा था कि तुम मुझे तकलीफ देने के लिए वापस नहीं आने वाली हो, लेकिन यहाँ देखो, यहाँ तो उल्टा ही हो रहा है। वो कहती है कि मैंने तुमसे पहले भी कहा था, अगर तुम हमारे सेट से पंगा लेने की कोशिश करोगे तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ने वाली हूँ, और अभी वही होने वाला है, तुम हमारे हाथों से नहीं बचोगे। वो कहता है अगर तुम लोगों के पास इतना कल्टीवेशन है तो तुम आजमा सकती हो। और फिर हमें बताया जाता है कि उन सभी का कल्टीवेशन सौ साल से भी ऊपर नहीं होता है और यहाँ पे इसका अकेले का कल्टीवेशन 160 साल से ऊपर होता है, तो ये लोग तो आराम से इससे हार जाएंगे। ये हंस रही होती है और कहती है हाँ भले ही हमारा कल्टीवेशन कमजोर हो, लेकिन इससे कुछ फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि इनके सेक्ट का जो सीक्रेट ट्रिक है वो कल्टीवेशन पे डिपेंड नहीं करता है। इनके पास एक किलिंग फॉर्मेशन है जिससे ये बहुत ही ताकतवर बंदे को भी आराम से मार सकते हैं, भले ही वो लूचैन क्यों ना हो। ये आप लोगों को एक फैक्ट बता रहा हूँ, इनका सेक्ट फॉर्मेशन पे यकीन रखता है, यानी टीम वर्क पे यकीन रखो, अकेला बंदा क्या ही जिताएगा। वो अपने सभी बंदों को ऑर्डर देती है कि जाओ और उसे अपनी सीक्रेट किलिंग टेक्निक से मार दो। सभी लोग उसे चारों तरफ से घेर लेते हैं, सभी लोगों के पास वही खतरनाक वाला एरो होता है। अब लूचन चारों तरफ से घिर चुका है, वो बच के भी कहाँ जाने वाला है, क्योंकि इनके पास एरो होता है, मार देंगे तो पीछे से निकल जाएगा। तो तो गाइज आपको क्या लगता है, क्या ये इनके सीक्रेट टेक्निक से बाहर निकल पाएगा? क्योंकि जानते हैं बहुत ज्यादा पावरफुल है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए बाय बाय।